हेलो दोस्तों, आप लोगों को लग रहा होगा मेरे चेहरे को देख के आज मैं काफ़ी परेशान हूँ। बात यह है कि Cooper की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। आज सुबह से इसने कुछ भी नहीं खाया है। पेडिग्री दिया Cooper को तो पेडिग्री भी Cooper नहीं खाया। फिर सोची इसे दूध राइस देती हूँ, दूध राइस दी वो भी नहीं खाया। फिर मैंने वो पक्षियों को दिया। फिर इसे मखाना बहुत पसंद है, मखाना फ्राई किया तो मखाना भी नहीं खाया। फिर Cooper के पापा को मैंने कॉल करके बोला, Cooper की तबीयत तो बहुत ज़्यादा बिगड़ गई है, वो तो ऑफिस में थे। तो फिर वो बोले ठीक है, मैं Cooper के लिए दवा वेटनरी डॉक्टर के पास से पूछ के ले आऊँगा। फिर वो बोले कि ठीक है, मैं हनुमान मंदिर पटना में है, बहुत फेमस मंदिर है, आप लोग सब जानते होंगे। आप लोग कौन-कौन पटना से हो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। तो ये हनुमान मंदिर गए Cooper के पापा और वहाँ से Cooper के लिए दुआ मांगी और Cooper के लिए बोला कि Cooper भगवान जी, हनुमान जी, जल्दी से मेरे Cooper को ठीक कर दो, क्योंकि Cooper के बिना हम दोनों जन ही अधूरे हैं। Cooper हमारे लिए हमारे बच्चे के बराबर है। फिर Cooper को हमने थोड़ा सा हनुमान जी का प्रसाद को खिलाया और बोला Cooper जल्दी से आप ठीक हो जाओगे, आप परेशान बिल्कुल मत हो, मम्मा पापा आपके साथ हमेशा हैं, कुछ भी हो ऑलवेज़ मम्मा पापा आपके साथ हैं। Cooper बिल्कुल शांत है, सुबह से ही ये सो रहा है। फिर मैं सोची थोड़ा इसकी मसाज कर देती हूँ, इसके कानों पे मसाज किया, इसकी गर्दन पे मसाज किया, इसके पैर हाथ को थोड़ा थोड़ा दबाया। Cooper के लिए हमने घर में कई जगहों पे पानी रख दिया है कि Cooper जब भी उठे तो वो पानी, कम से कम पानी तो पी ले। प्लीज़ आप लोग प्रे करो हमारा Cooper जल्दी से ठीक हो जाए। Thank you.